अलो विद्यार्थियों मैं मुकेश शर्मा आज का हमारा टॉपिक है साइमल्टेनियस डिफ्रेंचिल इक्वेशन यह है बीएस्सी पार्ट दुईतिय के पेपर डिफ्रेंचिल इक्वेशन के यूनिट नंबर शेकिंड में इस्तित है यूगुपत आउकल सेमिकन साइमल्टेनियस डिफ्रेंचिल इक्वेशन विद्यार्थियों यह टॉपिक बहुत ही आसान है और आप आसानी से इसको समझ सकते है इसमें कुछ नोटेशन्स हम काम में लेंगे डी एक्स बाइडी टी इस इकल टू डी एक्स लिख सकते हो कैसे इन कुस्टेन्स को सौल किया जाता है कैसे इन डिफ्रेंचिल इक्वेशन को सौल किया जाता है जैसा कि नायम से पता चलता है हमें simultaneous differential equation यानि आपको दो equation दे रखी होगी और उनसे x और y के मान निकालने आपको इसमें एक जैसे example number एक दे रखा है solve हल कीजिए और आपको दो equation दे रखी है एक तो यह और एक है अब आपको क्या करना है इनको solve करना है कैसे देखिए सबसे पहले solution the given equation can be written as यह line पढ़ लिया आपको अभी हमने बताया था इसको आप dx लिख सकते हो आपको अभी हमने बताया था इसको आप dy लिख सकते हो और यह बाकी है जैसे अब आपने क्या किया कि यह इसमें से और इसमें से y common ले लिया या आगे इसको एक number से मिकरन देदी इसी तुरी कैसे आप इस equation को देखे इसको आप dx लिख लो इसको इसको आप dy लिख लो ठीक है और यह बग की है जैसे है तो यह इसमें से और इसमे यह जैको पहली और तिह सीटरम में से इसमें इसकी बात कर रहे हैं है तो पहली और तीस रिटम में से x को में ले लिया तो आप ऐसे लिख सकते हैं यह आपकी दो नमबर से मिकलना है तो इस तरीके से हम हमारी पास में equation number 1 वे 2 आगी अब हम जैसे हम छोटी क्लासों में x और y की जो equations होती है दो उनको solve करते हैं तो इसी तरीके से यह भी देखो होती आसान है इसमी जैसे हमने rule लगाए है एक को d से multiply करो दो को d minus 2 से करो तो देखो एक जो जो से flickern है उसको धान से आप देखी एजो एक number से flickern है इसको d से multiply करना है इसको तो D से मल्टिप्लाई करना है यानि इस वाला तो यहां दे दो D-2 से इसको कर दो और जोड़ना है तो आप यह देखोगी कि यह वाली ट्रम कट जाएगी तो इस तरीके से यह देखिए इसने यह वाला जो है यह लगा दिया ओप्रेशन यह उप्रेशन लगाने से यह आ गया अब आपने जोड़ा तो वो सोल होके कुल मिलाके आपके पास में यह चीज आ गई तो यह ध्यान दो कि जब आपने इक्वेशन नमबर एक को D से मल्टिप्लाई कराया दोनों तरफ तो यह आपके बात बनी तो यह जो D होगा वो इसमें अंदर गुना कराना है इसी तरीके से D माइनस टू इसमें गुना कराना है यह सोल होके कुल मिलाके सारा यह बन गया अब आप इसमों साइक से मिकंड देखे M स्कॉर माइनस टू बराबर जीरो तो है M is equal to plus minus का root 2 तो CF अपने पास में कितना आ गया C1 E की पावर root 2T plus C2 E की पावर minus का root में 2T PIE निकालने के लिए आपको 1 के अपन में D स्कॉर माइनस टू और 9 कोस्ट है आप यह लिखते हो तो यह आपको CF और PIE के जो rules है वो आपको थोड़े आने चाहिए तो अब आप D स्कॉर को क्या रखोगे D स्कॉर को आप रखोगे minus 1 क्यों क्योंकि कोस्ट T है तो T के पास में यहां कितना है एक है तो यह D स्कॉर को क्या रखा जाता है minus a square, तो यहाँ d square को अपन क्या रख देंगे, minus 1, तो यह देखिए, हमने minus 1 रखा, तो यह आ गया हमारे पास में, यह, अब यह soul हो कि यह आ जाएगा, तो x is equal to क्या जाएगा, cf plus pa, यह आ गया हमारे पास में, x is equal to cf plus pa, तो x is equal to c1 e की पावर root 2t, plus c2 e की पावर minus का root में 2t, plus 3 को श्टी, यह आ गया हमारे पास में, अब आप क्या करो, do 1 plus 2, यह आ गया, एक और दो को हमने जोड़ा, तो देखो, आप एक और दो नमबर से मिकंड कोन से, यह, जो simple एक और दो नमबर से मिकंड है, यह, तो देखो, इसको जोडने से क्या होता है, जैसे आपने लिख ली इनको जोड दिया जोडने से देखो ये वाली ट्रम में वो इसमें जूड जाएगी ये वाले इसमें जूड जाएगी ये देखो पहले हिनकी जिर्जा करते हैं तो 4 और 2 6 कोष्ट हा जाएगा कोष्ट 7 अर 3 10 साइन टी यह अब इनको देखो D पहले X वाला मामला देखो यह आगया Y वाला देखो यह आगया तो वो सोल होके कुल मिला के यह आगया तो अब यह सारा सोल होके यह चला गया तो कुल मिला के आपके पास में यह आगया Y का मान आगया देखो y का मान आगया, solve करने पर, dx बटा dt प्लस x माइनस 3 कोस्टी प्लस 5 सेंटी, यह आगया, तो x का मान आपने रख दिया इसमें, प्लस x का मान फिर यहां रख दिया, और प्लस 5, x का मान रखा पूरा, यह x का यह, फिर यह देखो, माइनस का 3 कोस्टी प्लस 5 सेंटी, यह तो फिर यह डिफरेंशियेशन कर दिया, इतने पार्ट का x के रिस्पेक्ट में, फिर यह एजस है का जैसी, फिर इसमें यह, पिछे यह देखो, यह वाली चीजी है, सारी जुड़ी तो खुल मिलाके, सोलो के वाई आजाएगा, तो हमारा जो अबजेक्ट था, फिर से समझ लीजिए, हमारा जो अबजेक्ट था, वो x और वाई का मान निकालना था, और वो हमने निकाल लिया, तो इस तरीके से हम x और वाई के मान निकाल सकते हैं, तो बहुत ही आसान है, आ आप इसको दुबारा से रीड कर सकते हो कि वही सबसे पहले इसको डी-एक्स लिख सकते हो देखो यह वाले बार्ट इसको डी-एक्स लिख सकते हो इसको यह जैसे है यह कुल मिला के यह डी-एक्स यह डी-वाई मेंसे टू-वाई को मन ले लिया यह आ गया यह आ गया एक तो x को मलने लिया यह आगया, यह आगया, यह आगया, यह थो नूम्बर से ह्पैब में अब अपन जो चोटी क्लासों में जैसे solve करते थे किसी पार्ट को अटाना होता था तो वह आसे solve करके हमारे पास में CD यह एक सैमिकांड बनगी यह वाली C1 E की पाव रूट में तूटी प्लस C2 E की पाव माइनस रूट में तूटी आप P.I. P.I. निकालना है तो 1 अपॉन D स्कॉर माइनस 2 और यह आजाएगा माइनस का 9 कोष्ट यह आगया अब D स्कॉर को क्या रख दो आप माइनस 1 रख दो तो यह आजाएगा हमारे पास में यहाँ पर यह आजाएगा सोलो के और X is equal to C1 प्लस P.I.S. अब आपने क्या किया Y का माइन निकालने के लिए देखो इसने क्या किया Y का माइन निकालने के लिए दोनों से मिपनों को जोड़ा जोड़ने से इसने यह देखा कि यहाँ कुल मिला के यह बच गया सारा इसको आप ऐसे लिख सकते हो तो चुँकि आपने X निकाल लिया तो यहाँ और यहाँ X रख दोगे तो कुल मिला के Y आजाएगा इससे आप इसकी प्रैक्टिस खुद भी करें अगला क्यूश्चन देखें क्यूश्चन नमबर दो यह थोड़ा अलग टाइप का है अच्छा इंपोर्टन क्यूश्चन से सबसे पहले आपको यह एक्जाम्पल नमबर दो देर का सॉल्व हल कीजिए T D X is equal to T minus 2 X D T T D Y वराबर T X plus T Y plus 2 X minus T D T यह एक और दो नमबर से हमकेंदेर की है हमने इनको जोड़ दिया जोडने पर यह देखो 야 teakो left hand दोना तरफ का integration कर दोगे तो आपके पास में यह बन गई बात यहां पर आगे अब यह देखो constant of integration od log C जोड़ा जो कि आप left में लेके जाओगे तो लोग ये माइनिस लोग भी, लोग ये फॉन भी होता है लोग इस तरफ आएगा तो ये e की पाव t बन जाएगा c1 इस तरफ है, ये स्टार एक्वेशन है अब हमने अगेन बाइ वन एक्वेशन अब देखो एक नमबर से मिकन कौन सी थी ये देखो एक नमबर से मिकन उपर वाली ये वाली, इसकी बात करता है t dx is equal to t minus 2x dt ये देख लो, पक्का कर लो एक नमबर से मिकन, लिख ली हमने ये रही एक नमबर से मिकन dt का इदर divide कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है 2x इदर भेज दिया, कोई दिक्कत नहीं है t से multiply कर दिया अब आप जब यह इन दो ट्रम को देखोगे तो आप इसको सही प्रूप से ऐसे लिख सकते है फिर आपने क्या क्या dt इदर भेज दीजिए integration करोगे तो आपको क्या मिलेगा d से t ये कट जाएगा और ये बन जाएगा कुल मिला के तो c2 जोड दिया अपने integration x थी है तो t2 का भाग लगा दिया ये चार नुमबर से मिला गया अब 4 से x का मान अगर अपन इसमें रख देते हैं star equation ये तो अपने पास में किस का मान जाएगा y का मान जाएगा जो कि हमारा answer ये हमारी पास में answer आ गया तो ये अलग टाइप का question है ये भी important example है फिर से इसको read कर लिजी आपके पास में ये question देर का एक और दो नुमर आपने इनको जोड दिया जोडने पे ये आ लगया दोनों तरफ integration कर दिया integration करने के बाद में हमारे पास में ये मिल गया log c1 जोड दिया integration ये आ गया कोई दिक्कत नहीं है ये आ गया log a upon b log a minus log b log a upon b होता है log इदर गया तो ये आ गया फिर again by one ये आ जाएगा tdx एक नमबर से मिकरना आपने ये है अपनी पास में dt का डिवाइड कर दिया फिर 2x उदर वेज दिया फिर t का multiply कर दिया अब ये जो दो ट्रम है न ये ये द्यान लगो ये पका कर लो इनको आप ऐसे लिख सकते डिवाइटी आप इनका differentiation करो तो देखो ये ही मिलेगे दो ट्रम तो आप इनको ऐसे लिख सकते हो फिर dt को आप इदर वेज दीजिए integration कर दो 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 तरफ ये आगया अब x का मान आप इसमें star equation में रख दोगे y का मान है और हमारा object यही था कि आपको x और y के मान निकालने होते हैं वो निकाल दिया है तो इस तरीके से हम क्या है कि simultaneous differential equation solve कर सकते हैं इनके आप और भी examination में आई वे questions की practice कीजिए और बहुत ही आसानी से आप इनको solve कर सकते हो और कोई भी problem हो तो आप पूच सकते हो धन्यवाद